ये चार प्रतिशत मुस्लिम आरक्षण हम समाप्त कर देंगे और ये चार प्रतिशत मुस्लिम आरक्षण का जो सीट बचता है वो एसटी, ओबीसी और एसटी में देकर उनको न्याय करने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी।
और अमित शाह के बोल रहे मैं चार परसेंट निकाल देता हूं। कैसा निकालते? जलती बीजेपी हसद करती हमारे बच्चे गवर्नमेंट के मुलाजिम बन रहे, गरीब तरक्की कर रहा है, इनको पसंद नहीं आता।
दोस्तों, जब भारतीय जनता पार्टी के पास चुनाव में कोई भी मुद्दा नहीं रह जाता है, ये पूरी तरह से बेनकाब हो जाते हैं, तो इनके पास आखिरी चारा बचता है मुसलमानों को टारगेट करना। और यही इन अब जो पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव हैं, इनमें हमने स्पष्ट तौर पर देखा है, जहां जहां खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, जेपी नड्डा जा रहे हैं, भाई साहब इतना ठेल रहे हैं ना मुसलमानों के प्रति नफरत, और जो जो हिंसक घटनाएं हुई हैं बाकायदा उनकी लिस्ट बनाकर ले जा रहे हैं। किस किस एरिया में एक छोटी सी भी छुटपुट घटना हुई हो, वो किसी भी गलतफहमी के चलते भी हो गई हो या छोटी सी होट टोक के चलते भी हो गई, उनकी लिस्ट बनाकर भी स्टेज से उसको एक बड़ा मुद्दा बनाकर धाड़ रहे हैं। और अब तो हद ही हो गई। तेलंगाना में पहुंचे गृह मंत्री अमित शाह साहब और कह दिया कि यहाँ पर जो मुसलमानों को चार परसेंट आरक्षण दिया जा रहा है, हमारी सरकार बना दो, हम आते ही उस आरक्षण को ख़त्म कर देंगे और वो पिछड़ी जाति में बांट देंगे। अमित शाह जी का बयान सुन लीजिए और जो बेशर्मी इन्होंने दिखाई है उसका सारा सटीक विस्तार से विवरण हम करेंगे।
हमने तय किया है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनते ही ये चार प्रतिशत मुस्लिम आरक्षण हम समाप्त कर देंगे और ये चार प्रतिशत मुस्लिम आरक्षण का जो सीट बचता है वो एसटी, ओबीसी और एसटी में देकर उनको न्याय करने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी।
सुन लिया आपने। अब वहाँ के लोगों को दिखाना है कि मुसलमानों को जो आरक्षण दिया हुआ है उसकी वजह से देखिए हिंदुओं को खतरा हो रहा है। ये टेंडेंसी, इस तरह का माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है ताकि यही मुद्दा चुनाव में मिल जाए। रोजगार देना हो, आय बढ़ानी हो, सरकार की तरफ से जो हर वर्ग का आदमी आस लगाता है वो तमाम अपेक्षाएं हों, आकांक्षाएं हों, उनके ऊपर कोई सवाल जवाब नहीं, नफरत ही नफरत। जॉब मांगो, रोजगार मांगो और पीड़ित हो, न्याय मांगते हो, तो सबका मुख्य कारण क्या दर्शाया जा रहा है कि मुसलमान है, मुसलमानों की आबादी है, मुसलमानों का व्यवहार है, मुसलमानों का देश के प्रति रवैया है, ये तमाम तरह की चीज़ें ठेली जा रही है। अब आरक्षण को मुद्दा बनाकर ये बातें कहना बहुत ही निंदनीय है देश के गृह मंत्री के द्वारा। असदुद्दीन ओवैसी साहब ने स्पष्ट तौर पर बयान दिया है कि सब मुसलमानों को आरक्षण नहीं दिया गया है, पिछड़े मुसलमानों में चिन्हित करके जो बिल्कुल शैक्षणिक और सामाजिक तौर पर पिछड़े हों उनको आरक्षण दिया गया है। तो ऐसे पिछड़े हुए लोगों को सरकार जब आरक्षण दे रही है तो भाई इसमें गलत क्या है? जो समाज से पीछे हुए हैं, पिछड़े हुए हैं, आरक्षण तो हमारी पिछड़ी जातियों को भी कितने सालों से लगातार मिलता चला रहा है और उसी आरक्षण के लिए यही सरकार पिछले सालों में तांडव करती हमने देखी हुई है। असदुद्दीन ओवैसी साहब का बयान सुन लीजिए।
और अमित शाह के बोल रहे मैं चार परसेंट निकाल देता हूं। कैसा निकालते? सुप्रीम कोर्ट के स्टे पे है वो। वो सिर्फ मजहब के नाम पे नहीं मिल रहा। पीएस कृष्णन की रिपोर्ट है, उसमें जो मुसलमानों की बिरादरियां कास्ट है उनको रिजर्वेशन है। जलती बीजेपी हसद करती हमारे बच्चे गवर्नमेंट के मुलाजिम बन रहे, डॉक्टर बन रहे, पुलिस में जा रहे, एमआरओ बन रहे, गरीब तरक्की कर रहा है, इनको पसंद नहीं आता।
दरअसल मसला क्या है, एक दो सीट मुश्किल से तेलंगाना में इनकी निकलती है, तो किसी राज्य में घुसना हो तो को बड़ा करना पड़ेगा। तुम्हें कोई जानता नहीं है कहाँ पर भाई, तो वहाँ पर लोग तुम एकदम से कैसे जानेंगे, तुरंत बदलाव कैसे आएगा? तुम बड़ा विस्फोट कर दो। बड़ा विस्फोट कब होगा? जब दो धर्मों को आपस में लड़वा दो, इतनी बड़ी नफरत लोगों के मन में फैला दो कि बड़ा दंगा हो जाए, लोग मारे जाएं, हिंदू ज़्यादा मारे जाएं, जिससे ज़्यादा मेजोरिटी लोगों की वहाँ पर भावनाएं आहत हों और जहाँ उनको तत्काल सॉल्यूशन दिखे, इसी तरह का माहौल जिन्होंने बना रखा है भारतीय जनता पार्टी ने, इनके शरण में लोग आ जाए, इनको वोट दे दें। ये इनका राज करने का तरीका है, ये इनका राजधर्म है, ये इनकी असल औकात है। जब पिछड़े हुए लोग, जो सामाजिक और शैक्षणिक तौर पर पिछड़े हुए लोग हैं, अगर वो मुसलमान हैं, वो उनका आरक्षण इनको पसंद नहीं है, तो यकीन मानिए कल को अगर आपकी डिमांड जायज़ होगी या आप महिला पहलवान की जगह होंगे या आप किसानों की जगह होंगे, बेरोज़गारों की जगह होंगे, तो आपके साथ भी यही सलूक किया जाएगा, आपको मुद्दा बनाया जाएगा और समाज के सामने आपको बेइज्जत किया जाएगा, पूरे समाज को, देश को आपके खिलाफ भड़काकर वोट मांगी जाएगी, चाहे आप कोई भी हो। बेशरम है ये, इनकी कोई ज़मीन नहीं है, इनको मुद्दा चाहिए। आज मुसलमानों को पकड़ा है, कल महिलाओं को पकड़ेंगे, परसों किसानों को पकड़ेंगे, फिर पंजाब के लोगों को खालिस्तानी बताएंगे, किसानों को पकड़ेंगे, मुस्लिम समुदाय की महिलाओं को बिल्कुल भी गुरेज ये लोग नहीं करेंगे, उनको बच्चा पैदा करने की फैक्ट्री बताकर देश विरोधी और हिंदुत्व विरोधी ये तमाम चीज़ें बयां करने में, ये इन लोगों की असल हकीकत है। भाई साहब, आपको मुसलमान समुदाय के आरक्षण से इतना इतना गुस्सा है, वो पिछड़े हुए हैं और बाकायदा एक चुनाव सांसद हैदराबाद से है, बता रहा है कि सरकार ने पूरा सर्वे करके जो वास्तव में सभी मुसलमानों को नहीं मिला है, चिन्हित किया गया है, लिस्ट किया, लिस्ट में लिखा गया उनका नाम, उन्हीं को आरक्षण दिया गया उनके प्रति ये सत्ताधारी पार्टी का रवैया है। शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को और शर्म इनसे ज़्यादा हमें आनी चाहिए जो इनको वोट देकर हमने कुर्सी पर बैठाया है, जो जिन चीज़ों से देश की जनता पीड़ित है, करा रही है, महंगाई से, बेरोजगारी से, सेविंग लोगों की बिल्कुल ख़त्म होती जा रही है, कोई उद्योग धंधा नहीं चल रहा है, रिकॉर्ड तोड़ ये लोग कस्ट टैक्स कलेक्शन करते जा रहे हैं, महंगाई की दरें लगातार बढ़ाते जा रहे हैं, उन चीज़ों पर उफ नहीं करते हैं, जहाँ जाते हैं नफरत परोसने लग जाते हैं, वादे कराते हैं, यूपी में कर दिया सिलेंडर फ्री देंगे, यहाँ कर दिया आरक्षण ख़त्म करके वो, वो ये तमाम चीज़ें कर देंगे, यही बात है। बाद में देश की जनता को तो बेवकूफ़ समझा है, नफरत की आग में झोंक दो, एक ब्रजमंडल यात्रा निकाल दो, कोई महावीर यात्रा निकाल दो, लड़वा दो, चार पाँच साल ऐसे ही निकल जाएंगे, तुम मज़े काटते रहना और पैसा पानी की तरह बहाते रहना, लोगों को अपने कब्जों में ले लो जिस जिसको लेना है, बड़े बड़े जियांट जो हैं जिनके लाखों करोड़ों फॉलोवर्स है, गोदी मीडिया को अपनी गोदी में बैठा लो, विपक्ष के नेताओं पर ईडी सीबीआई का कसंजा कसकर उनको अपने पक्ष में ले लो, और जिसको भी टारगेट बनाना है, मुसलमान को बनाना है देशद्रोही तो उसको बना दो सम तमाम संसाधनों का इस्तेमाल करके, किसानों को बनाना है उसको बना दो। ये संपूर्ण तरीके से प्रायोजित चीज़ें हैं जो समाज के लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक है। असल देशद्रोही लोग हैं ये, इस तरह की नफ़रत जो समाज में फैलाने वाले लोग, इनसे हमें बचना चाहिए और सोच समझ कर वोट देना चाहिए, मुद्दों पर वोट देना चाहिए। कोई भी पार्टी हो, कोई भी हो चाहे, अगर वो धर्म की राजनीति करती है तो उसको सबक सिखाना चाहिए, उससे हट जाना चाहिए। किसी भी करते करती है, चाहे वो कांग्रेस हो या बीजेपी हो या कोई भी रीजनल पार्टी हो, अगर इस तरह की कोई राजनीति करती है तो उनको सबक सिखाइए भाई साहब। अगर हिंदुत्व की राजनीति बीजेपी करती है और मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति कांग्रेस करती है तो दोनों हमारे समाज के लिए बराबर हानिकारक हैं, क्योंकि असामाजिक तत्व दोनों तरफ हैं। सरकार आने पर वो दोनों दोनों असामाजिक तत्व में तांडव करने लग जाते हैं, समाज का माहौल ख़राब। एक की सरकार आती है दूसरे समुदाय की भावना है, दूसरे की सरकार आती है इधर वाले की भावना आहत, फिर समाज सुधरेगा कैसे? ऐसे ही चलता रहेगा, फिर नफरत थमेगी कैसे? इनको सबक सिखाओ ना, अभी सिखाओ। जो भी चुनाव आ रहे हैं, जो भी सत्ता में है, चाहे कांग्रेस हो, बीजेपी हो, क्षेत्रीय पार्टी, इनको सबक सिखाओ कि हम धर्म के आधार पर, जात के आधार पर वोट नहीं देंगे, मुद्दों के आधार पर देंगे। ये आपकी जिम्मेवारी है, सोचिएगा ज़रूर। नमस्कार।